अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube channel SM INFO में। अगर थंबनेल देख करके आप इस वीडियो को देखने आए हैं तो आप बखूबी जानते हैं कि आप बलदिया कार्ड से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं। तो इस वीडियो में आपको बलदिया कार्ड से जुड़ी कुछ अहम जानकारियाँ दूंगा। अरकान वेबसाइट के थ्रू क्या-क्या आपके बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं वो भी आपको पता चलेगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि बलदिया क्लास जो आप सऊदी में करते हैं उससे जुड़ी हुई कुछ बातें आपको बता। आप सऊदी में नए आए हैं अभी और आपको बलदिया कार्ड की ज़रूरत है तो आपका मेडिकल होता है। मेडिकल होने के टाइम पे आपसे फ़ोटोग्राफ मांगी जाती है, तो वहाँ जो फ़ोटोग्राफ आप अपने मेडिकल में देते हैं बलदिया कार्ड के लिए, तो वही आपकी फ़ोटो आपके कार्ड पे भी आती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके कार्ड पे आपकी शक्ल अच्छी देखने को मिले तो अपनी फ़ोटोग्राफ अच्छी लेके आइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेडिकल आपका हो जाता है, उसके बाद आपकी बलदिया क्लास जो है वो प्रोसेस में आगे बढ़ती है। आपको एक पेपर दिया जाता है, किस तरीके से आप लॉगिन आईडी करेंगे वो आपको मैंने पिछले वीडियो में बताया था, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप देख सकते हैं जा करके। तो वहाँ से आप जो है उसको वीडियो को देख सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होती हैं। आप उससे नोट डाउन कर सकते हैं और काफ़ी चीज़ें आपको वीडियो में देखने को मिलती हैं। आप अगर एक से ज़्यादा लोग हैं, एक साथ क्लास कर रहे हैं, एक साथ बैठ के वो वीडियो देख रहे हैं, तो आपस में डिस्कशन कर सकते हैं, कुछ आपको वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, उससे आपके एग्ज़ाम में बहुत हेल्प मिल जाएगी, कोर्स आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। तो ये आपका बेनिफिट होता है वीडियो देख। तो वीडियो आपने देख ली, आपका एग्ज़ाम हो गया, आप पास हो गए, आपका जो कार्ड है वो आपको अरकान की वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाता है। वहाँ से आप अपना कार्ड और जो रिसिप्ट और जो स्लिप आपको मिली थी, जहाँ आपका login ID, user name, password mention था, जिसकी मदद से हमने वीडियो देखी, आप वो रिसिप्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। फ़ायदा क्या है, चलिए ये देखते हैं। अगर आप कार्ड अपना डाउनलोड करके सेव कर लेते हैं और इन फ्यूचर बाई चांस आपका कार्ड आपसे खो जाता है या कुछ हो जाता है, तो आप अपने उस कार्ड का एक प्रिंट आउट किसी भी स्टेशनरी पे जा कर के एक हार्ड कॉपी जैसा कार्ड होता है वैसा आप प्रिंट आउट करवा के रख सकते हैं अपने पास। फ़ायदा ये होगा कि इमरजेंसी के लिए जब तक कंपनी आपकी या कफ़ील आपकी आपका वो प्रिंट आउट निकलवाएगा, करवाएगा या करेगा, तब तक आपको दिक्कत हो सकती है, काम पे जाने से मना कर दिया जाएगा, क्योंकि कंपलसरी है बलदिया कार्ड, तो मतलब बिना उसके आप काम पे नहीं जा सकते, तो वो बहुत ज़रूरी है। अगर आपने कहीं पे सेव कर रखा है और आप वो चीज़ अपने कफ़ील से अप्रूव करा लेते हैं कि ठीक है मैं प्रिंट आउट निकलवा लेता हूँ, मेरे पास है, और वो कहते हैं ठीक है आप निकलवा लो, आपके पास है, वेल एंड गुड, तो आपने उसका प्रिंट आउट निकलवाना है। प्रिंट आउट निकलवा के आप उसको यूज़ कीजिए, आपका जो ड्यूटी है उसमें दिक्कत नहीं आएगी। तो ये एक फ़ायदा होगा। रिसिप्ट अगर आप वहाँ से सेव करके अपने पास रख लेते हैं, उससे क्या फ़ायदा होगा, बाई चांस आपने जो कार्ड सेव किया था वो किसी वजह से आपका नहीं मिला और आपने रिसिप्ट भी सेव कर रखी है, चाहे आपने प्रिंट आउट निकाल के रख रखा है, चाहे आपने उसका यूज़र नेम पासवर्ड सेव कर रखा है, चाहे वो रिसिप्ट ही डाउनलोड करके आपने सेव कर रखी है, आपको वो मिल जाती है, तो आप दोबारा एटलीस्ट लॉगिन कर पाएंगे, वहाँ से आप अपना कार्ड दोबारा डाउनलोड कर पाएंगे। आपके कार्ड और रिसिप्ट से जुड़ी हुई बातें।
आपका एक सर्टिफिकेट बनता है, जब आप पास हो जाते हैं तो वहाँ एक सर्टिफिकेट बनता है, आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। वहाँ आप देख सकते हैं कि वो मेंशन किया गया है कि ये कितने टाइम तक के लिए वैलिड है। तो यहाँ तीन साल का वैलिडेशन दिया हुआ है। तो तीन साल के बाद आपकी जो है लेवल टू की क्लास होती है। अभी जो आपने पहली क्लास की, लेवल वन की क्लास थी ये, इसके बाद आपकी दोबारा एक क्लास होती है जिसको लेवल टू की क्लास कहा जाता है, लेवल टू। तो फिर से आपका दोबारा से क्लास होता है, दोबारा एग्ज़ाम होता है और फिर आपकी तीन साल के लिए वैलिडेशन आ जाती है। तीन साल बाद आपका दोबारा लेवल थ्री का क्लास करना पड़ेगा। तो बेसिकली तीन साल पे आपकी क्लास दोबारा होती है फूड सेफ्टी की, जो कि आपका लेवल अप कर जाता है। तो ये छोटी सी जानकारी थी। सर्टिफिकेट का नमूना भी मैंने आपको दिखा दिया। Baladiya Card किस तरीके से आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं, चलिए अरकान की वेबसाइट में अंदर जाके देखते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें हैं। देखिए ट्रेनिंग रिकॉर्ड में आपका यहाँ पे सारा रिकॉर्ड दिखाई दे रहा है। ये आपकी स्लिप है, इस तरीके की आपकी स्लिप आई थी। यहाँ से आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं, ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपका एग्ज़ाम हो गया, आपका आप कार्ड यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो इसकी ज़रूरत नहीं। लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और प्रिंट भी कर सकते हैं। तो इन इन डिटेल्स की हमें ज़रूरत नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से हम कार्ड अपना प्रिंट कर सकते हैं। तो देखिए सर्टिफिकेट यहाँ पे जो है आपका, अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो ये आपका बेसिकली Baladiya Card है जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। इस तरीके का कार्ड आपका शो होता है, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए पीडीएफ का यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, पीडीएफ में आप इसको सेव कर सकते हैं और सेव करने के बाद आप उसको प्रिंट भी कर सकते हैं। यही कार्ड आपका कंपनी आपको प्रिंट करके देती है और आप खुद भी चाहें तो प्रिंट करके उसको अपने पास रख सकते हैं या पीडीएफ आप अपने पास सेव कर सकते हैं। बाय चांस कभी आपका कार्ड खो जाता है या किसी तरह की कोई दिक्कत है तो आप उसको बाद में प्रिंट आउट निकाल के आपके काम भी आ सकते हैं। तो अपनी सेफ्टी के लिए आप चाहें तो उसको सेव कर सकते हैं। बाय चांस अगर कभी कुछ ऐसा हुआ तो आपका ईजिली कार्ड आपको अवेलेबल मिल जाएगा। तो चलिए एक बार फिर से प्रोसेस देख लेते हैं किस तरीके से हम ये कार्ड डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ मेन जो इसका होम पेज है वहाँ आ जाते हैं। तो सिंपली गूगल क्रोम आप ओपन कर लेंगे, वहाँ जा कर के आपने अरकान जो कि आपको लिंक आपके स्लिप पे भी मिल जाता है, जो कि पहले आपने देखा किस तरीके से ओपन होता है। तो जब आप उस पर ओपन करके अपना यूज़र आईडी पासवर्ड डालते हैं तो इस तरह का इंटरफेस खुल के सामने, लैंग्वेज भी आप चेंज कर सकते हैं और यहाँ तीन डॉट पे क्लिक करके आप डेस्कटॉप मोड पे अगर कर लेते हैं तो आपको कंप्यूटर वाली स्क्रीन की तरह मोबाइल पे शो करेगा। यूज़र नेम आईडी पासवर्ड वगैरह डाल करके आपने ओके कर लिया। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। अवेलेबल कोर्सेज, तो ये क्लास से पहले की चीज़ है। अवेलेबल कोर्सेज जो आपने क्लास की थी उससे पहले जो आपने वीडियोस देखी वो यहाँ आपको मिल जाती थी। अब आपकी क्लास हो गई, एग्ज़ाम हो गया, अब वहाँ पे आपको वीडियो भी नहीं मिलेगी और उसकी ज़रूरत भी नहीं, तो उसको छोड़ देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको दूसरा एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, पर्सनल हिस्ट्री। अगर आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपकी क्लास, आपका मेडिकल, आपकी रिसीप्ट, इस तरह की चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं।
आपकी जो रिसिप्ट आपको कंपनी ने दी थी वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, वो भी यहाँ मौजूद होती है। और आपका एग्ज़ाम, उसमें क्या मार्क्स आए आपके, और आपका मेडिकल और Baladiya Class से जुड़ी हुई डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाती है। वेल, अभी हमें क्या करना है कि हमने कार्ड अपना डाउनलोड करना है। तो आपकी जो फ़ोटो होती है आपके Baladiya Card में, वो वही फ़ोटो होती है जो आप मेडिकल के टाइम पे हॉस्पिटल में देते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके Baladiya Card पे आपकी अच्छी फ़ोटो आए तो अपनी अच्छी फ़ोटो आप मेडिकल में दें। जब आप मेडिकल के लिए जाते हैं तो वहाँ पे अपनी अच्छी फ़ोटो दें ताकि आपकी फ़ोटो आपके Baladiya Card में अच्छी आए। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी यूज़र नेम, आईडी, पासवर्ड डालने के बाद जो खुला है यहाँ पे ऑप्शन इंटरफेस जो आपको दिख रहा है आपके सामने वो किस तरीके का है। यहाँ पे आपने ओपन कर लेना है। एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स का ऑप्शन है, यहाँ क्लिक कीजिए। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने एजुकेशन सर्टिफिकेट और रिसिप्ट, ये दो ऑप्शन आते हैं। रिसिप्ट भी आप सेव कर लीजिए क्योंकि वहाँ आपकी आईडी पासवर्ड मेंशन है, और आपका जो सर्टिफिकेट है एजुकेशन सर्टिफिकेट वही आपका Baladiya Card है, तो वो भी आप डाउनलोड करके सेव भी कर लीजिए अपने पास। कहीं भी उसको अपने किसी व्हाट्सएप पे, पेन ड्राइव में या जहां आप चाहें, ईमेल में आप चाहें तो शेयर कर दीजिए, ताकि हमेशा वो आपके पास रहे जब भी आपको ज़रूरत पड़ती है। प्लस आप इसको प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, प्रिंट करके आप अपने पास रख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं अरकान की वेबसाइट के थ्रू। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलता हूँ आपसे अगली ऐसी ही एक जानकारी वाली वीडियो में।